Hello friends, welcome to our YouTube channel Aim to Success 13। दोस्तों, आज हम आपके लिए Indian polity के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की एक सीरीज लेकर आए हैं और जिस सीरीज में हम Indian polity को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के थ्रू कवर करेंगे, जो कि आपके आने वाले आगामी HCS एग्जाम और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगी। सो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारी आज की सीरीज, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संघ प्रस्तावित किया? क्वेश्चन में पूछा गया है कि वह कौन सा एक्ट था जिसके द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संघ प्रस्तावित किया था। पहली ऑप्शन है Indian council act 1892, second is Bharat सरकार अधिनियम 1909, थर्ड इज भारत सरकार अधिनियम 1919 एंड फोर्थ इज भारत सरकार अधिनियम 1935। दोस्तों, जो अखिल भारतीय संघ था इसका प्रावधान था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में। सो क्वेश्चन का राइट आंसर है भारत सरकार अधिनियम 1935। दोस्तों, जो भारत सरकार अधिनियम 1935 था इसमें कुल 321 धाराएं थी तथा इसमें कुल 10 अनुसूचियां थी। और दोस्तों, इस एक्ट के तहत केंद्र में द्वैध शासन की व्यवस्था की गई थी और जो प्रांतों का द्वैध शासन था उसको समाप्त कर प्रांतीय स्वायत्तता की व्यवस्था की गई। और दोस्तों, ये जो भारत सरकार अधिनियम 1935 था इसके तहत ही बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था। और दोस्तों, एक संघीय न्यायालय एवं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की व्यवस्था भी इसी एक्ट के द्वारा की गई। और दोस्तों, इसी एक्ट के द्वारा एक अखिल भारतीय संघ की व्यवस्था की गई जिसका निर्माण ब्रिटिश भारत के प्रांतों, चीफ कमिश्नर प्रांतों तथा देशी रियासतों से मिलकर बनना था, लेकिन यह लागू नहीं हो सकी। भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसको प्रदान की गई? दोस्तों, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था इसके तहत दोस्तों शक्तियों का विभाजन तीन सूचियों में किया गया था। एक था संघ सूची, दूसरा दूसरा था राज्य सूची और तीसरा था समवर्ती सूची। और दोस्तों, जो जो शक्तियां इन तीनों सूची में नहीं आती थी या अवशिष्ट शक्तियां थी, उन शक्तियों को गवर्नर जनरल के अधीन रखा गया। सो क्वेश्चन का यहाँ पर राइट आंसर है बी, गवर्नर जनरल को।
निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी? ए, भारत परिषद अधिनियम 1861, बी, भारत सरकार अधिनियम 1909, सी, भारत सरकार अधिनियम 1919 एंड डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों, हमने पहले क्वेश्चन में पढ़ा था कि भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत की गई थी। सो इसमें क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ? क्वेश्चन में पूछा गया है कि बर्मा को भारत में से निम्नलिखित किस अधिनियम के तहत अलग किया गया? A, Indian council act 1909, B, government of India act 1919, C, government of India act 1935 and D, Indian independence act 1947। दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत बर्मा को भारत से अलग किया गया। सो क्वेश्चन का राइट आंसर है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत सरकार अधिनियम 1919 आधारित था। ए, मार्ले मिंटो सुधार, बी, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर, C, Ramsay MacDonald award and D, Nehru report पर। दोस्तों, जो भारत सरकार अधिनियम 1919 था यह आधारित था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर। और दोस्तों, जो मॉन्टेग्यू थे वो भारत सचिव थे, जबकि चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे। दोस्तों, मॉन्टेग्यू कौन थे? मॉन्टेग्यू थे भारत सचिव और चेम्सफोर्ड थे भारत के वायसराय। सो क्वेश्चन का राइट आंसर है बी। संविधान सभा का प्रथम सत्र कब हुआ? ए 9 दिसंबर 1946, बी 16 अगस्त 1947, सी 26 जनवरी 1948 एंड डी 26 नवंबर 1946। दोस्तों, संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा की जो प्रथम बैठक है, पहली बैठक है 9 दिसंबर 1946 यानी कि 9 दिसंबर 1946 को नई दिल्ली स्थित काउंसिल चैम्बर के पुस्तकालय भवन में हुई थी। सभा के जो सबसे वरिष्ठतम सदस्य थे वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। उनको सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। सो दोस्तों, यहाँ क्वेश्चन का राइट आंसर है ए। संविधान सभा का जो प्रथम सत्र हुआ था वह हुआ था 9 दिसंबर 1946 को। गवर्नर जनरल का पद पहली बार किस अधिनियम के अंतर्गत बनाया गया? ए 1773 का regulating act, B Pitt's India act 1784, C Bharatiya Parishad अधिनियम 1861 एंड डी चार्टर अधिनियम सेवेंटी, 1793। दोस्तों, जो गवर्नर जनरल का पद था वो पहली बार 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा बनाया गया था। सो क्वेश्चन का राइट आंसर है ए, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया। क्वेश्चन में पूछा गया है कि बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था। ए सन 1813 चार्टर अधिनियम के द्वारा, बी सन 1833 चार्टर अधिनियम के द्वारा, सी सन 1909 के अधिनियम के द्वारा और डी 1919 के अधिनियम के द्वारा। दोस्तों, जो बंगाल का गवर्नर था, जो बंगाल का गवर्नर जनरल था, उसको भारत का गवर्नर जनरल 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा बनाया गया था। सो क्वेश्चन का राइट आंसर है बी, सन 1833 चार्टर अधिनियम के द्वारा। अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। ए रेगुलेटिंग एक्ट 1773, बी भारतीय परिषद अधिनियम 1861, सी भारत सरकार अधिनियम 1935 एंड डी भारतीय संविधान 1950। दोस्तों, कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत की गई थी। सो क्वेश्चन का राइट आंसर है ए। मार्ले मिंटो सुधार 1909 का प्रमुख प्रावधान कौन नहीं है? क्वेश्चन में पूछा गया है कि मार्ले मिंटो सुधार 1909 का प्रमुख प्रावधान निम्नलिखित कौन सा नहीं है? विधान परिषदों के आकार में वृद्धि, बी केंद्रीय विधान परिषदों में सरकारी बहुमत, सी सांप्रदायिक और पृथक निर्वाचन पद्धति एंड डी, केंद्रीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों को स्थान नहीं। दोस्तों, मार्ले मिंटो सुधार 1909 के तहत केंद्रीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों को स्थान प्राप्त था, जिनकी संख्या बढ़ाकर 16 से 60 की गई। सो क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे होगा डी, केंद्रीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों को स्थान नहीं। निम्नलिखित में से कौन से अधिनियम ने ब्रिटेन में एक ऐसे नियंत्रण बोर्ड की स्थापना का प्रावधान किया जिसके माध्यम से ब्रिटिश सरकार भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के दीवानी, सैनिक और राजस्व संबंधी सभी मामलों पर पूरी तरह से नियंत्रण रख सके? दोस्तों, क्वेश्चन में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा अधिनियम है जिसके तहत ब्रिटेन में एक नियंत्रण बोर्ड की स्थापना का प्रावधान किया गया और जिस नियंत्रण बोर्ड के तहत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के दीवानी, सैनिक और राजस्व संबंधी मामलों पर ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण हो सके। दोस्तों, फर्स्ट ऑप्शन इज 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, सेकंड इज 1784 का Pitt's India act, third is 1833 का charter act and fourth is 1858 का भारत सरकार अधिनियम। दोस्तों, जो सत्रह सौ चौरासी का 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट था, इसके द्वारा दोस्तों एक नियंत्रण बोर्ड की स्थापना का प्रावधान किया गया था। सो क्वेश्चन का राइट आंसर है बी, 1784 का पिट्स इंडिया अधिनियम।